हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जांघों में होने वाली खुजली के संपूर्ण इलाज के बारे में डिस्कस करेंगे। जांघों में खुजली होना एक कॉमन प्रॉब्लम होती है जिसे मेडिकल टर्म में Tenia Cruris के नाम से जाना जाता है। Tenia Cruris एक प्रकार का फंगल इन्फेक्शन होता है, यानी कि यह फंगल इन्फेक्शन के कारण होती है, जिसके कारण व्यक्ति के जांघों में सीवियर ईचिंग यानी कि खुजली देखने को मिलती है। Tenia Cruris की कंडीशन किसी भी मौसम में हो सकती है, लेकिन इसके होने की सर्वाधिक संभावना जो बरसात का मौसम होता है या फिर जो गर्मी का मौसम होता है उनमें सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है। Tenia Cruris की कंडीशन में आमतौर पर जो खुजली होती है वो रात के समय में ज़्यादा देखने को मिलती है। सो, आज की इस वीडियो में हम जांघों में खुजली होने के संपूर्ण इंट्रोडक्शन से लेकर उसके ट्रीटमेंट के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि अगर किसी व्यक्ति के जांघों में खुजली हो रही है तो वह डॉक्टर के पास जाता है, तो डॉक्टर द्वारा ऐसी कौन कौन सी मेडिसिन और इंजेक्शन प्रिस्क्राइब किए जाते हैं, उन इंजेक्शन के पॉपुलर ब्रांड नेम के साथ साथ मेडिकल स्टोर पर ये मेडिसिन किस नाम से मिलती है, उसमें क्या कंटेंट यानी कि उसमें क्या कंपोजिशन पाया जाता है और मेनली इसके डोज, यूजेस और साइड इफेक्ट के बारे में आज की इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। सो वीडियो बहुत ही यूजफुल होने वाली है ऑल the medical student जो गांव में प्रैक्टिस करते हैं, आरएमपी डॉक्टर है, उन सभी के लिए। सो आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर अगर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर देना। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले अपन डिस्कस करते हैं what is a Tenia cruris, यानी कि जांघों में खुजली होना क्या होता है, Tenia Cruris की कंडीशन क्या होती है, उसका जनरल इंट्रोडक्शन हम सबसे पहले हिंदी और इंग्लिश भाषा में आसान शब्दों में समझने वाले हैं। सो Jock itching यानी कि जांघों में खुजली होना एक कॉमन प्रॉब्लम होती है जिसे मेडिकल टर्म में Tenia Cruris के नाम से जाना जाता है। जो जांघों में खुजली होती है वो एक इन्फेक्टेड फंगल इन्फेक्शन के कारण होती है। देखिए, जो जांघों में खुजली होती है वो एक आम समस्या होती है जो कि एक इन्फेक्टेड फंगल इन्फेक्शन के कारण होती है, जो कि एक दाग के समान होता है। आप इमेज में देख सकते हो कुछ इस प्रकार के ये फंगल होते हैं जिसके कारण व्यक्ति की जांघों में खुजली देखने को मिलती है। Tenia Cruris के अंतर्गत जो खुजली होती है वो आपके कमर में, भीतरी जांघों में और जो ग्लूटियल क्लेफ्ट होता है आप इमेज में देख सकते हो उसके आसपास सीवियर ईचिंग देखने को मिलती है। Tenia Cruris की कंडीशन में जो खुजली वाले भाग की स्किन होती है यानी कि जो त्वचा होती है वो पपड़ीदार तथा फटी हुई हो सकती है। आप इमेज में देख सकते हो यह एक Tenia Cruris की कंडीशन में भीतरी भागों में सीवियर ईचिंग देखने को मिलती है। आप इमेज में देख सकते हो यह एक Tenia Cruris की कंडीशन होती है। यहाँ एक फंगल इन्फेक्शन होता है, जो इन्फेक्टेड पार्ट होता है जहाँ पर Tenia Cruris की कंडीशन डेवलप हुई है वहाँ की जो स्किन होती है, जो त्वचा होती है वो पपड़ीदार हो सकती है और उसका जो कलर होता है वो चेंज हो जाता है। यह कलर सफ़ेद रंग में, बैंगनी रंग में या फिर लाल रंग का हो सकता है। आप इमेज में देख सकते हो जो Tenia Cruris की कंडीशन होती है वो आपके शरीर के किसी भी पार्ट में हो सकती है, लेकिन इसके होने की सर्वाधिक संभावना जो बाह्य होती है उसमें और जो जांघों वाला एरिया होता है, जो पेरिनियल एरिया होता है उसमें सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है। Tenia Cruris की कंडीशन एक फंगल इन्फेक्शन के कारण होती है जिसके अंदर जो ईचिंग वाला पार्ट होता है उसका कलर चेंज हो जाता है। उसका कलर लाल रंग का हो सकता है, बैंगनी रंग का हो सकता है या फिर सफेद रंग का भी हो सकता है। नेक्स्ट वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आगे हम डिस्कस करते हैं कोजेज ऑफ Tenia Cruris. जैसे कि हमने वीडियो के स्टार्टिंग में ही बताया था कि Tenia Cruris की कंडीशन मुख्य रूप से फंगल इन्फेक्शन के कारण होती है, लेकिन इसके होने के कुछ रिस्क फैक्टर होते हैं जिनको हम एक एक करके डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं।
सबसे पहला तो यह महिलाओं की तुलना में जो पुरुष होते हैं, जो मेल होते हैं, उनमें सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है। अगर किसी व्यक्ति के जो पेरिनियल पार्ट होता है उसमें एक्सेसिव मात्रा में यानी कि बहुत ज़्यादा मात्रा में पसीना आता है तो उसके कारण भी फंगल इन्फेक्शन हो सकता है। या फिर अगर कोई व्यक्ति बहुत ज़्यादा टाइट जीन्स या फिर जो टाइट अंडरवियर होती है उसको पहनता है तो उस कंडीशन में भी व्यक्ति के अंदर बहुत एक्सेसिव मात्रा में पसीना आता है, जिसके कारण वहाँ की हाइजीन मेंटेन नहीं होने के कारण व्यक्ति के अंदर फंगल इन्फेक्शन हो सकता है। इसके अलावा वीक इम्यून सिस्टम, अगर किसी व्यक्ति की रोग प्रतिरोधक क्षमता कमज़ोर है तो उसके कारण भी व्यक्ति के अंदर Tenia Cruris की कंडीशन डेवलप हो सकती है। अगर कोई व्यक्ति बहुत ज़्यादा ओबेसिटी यानी कि बहुत ज़्यादा मोटा है तो उस कंडीशन में भी व्यक्ति के अंदर Tenia Cruris की कंडीशन देखने को मिल सकती है। इसके अलावा डायबिटीज़, जो डायबिटीज़ डिजीज़ कंडीशन होती है वो व्यक्ति के मल्टीपल सिस्टम को अफेक्ट करती है, जिसके कारण व्यक्ति का जो इम्यून सिस्टम होता है वो बहुत ज़्यादा वीक हो जाता है, तो उस कंडीशन में भी व्यक्ति के अंदर Tenia Cruris की कंडीशन होती है वो देखने को मिल सकती है। नेक्स्ट वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आगे अपन डिस्कस करते हैं सिम्टम्स ऑफ Tenia Cruris. जो Tenia Cruris की कंडीशन में व्यक्ति के अंदर कौन कौन से ऐसे लक्षण दिखाई देते हैं, उन लक्षणों को हम एक एक करके डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहला जो हमारा मोस्ट कॉमन सिम्टम्स होता है वो होता है लगातार खुजली चलना, यानी कि व्यक्ति के जांघों में आप इमेज में देख सकते हो सीवियर इचिंग होती है और यह इचिंग रात के समय में ज़्यादा देखने को मिलती है। जो इचिंग वाला पार्ट होता है जहाँ पर खुजली चलती है वहाँ पर रेडनेस यानी कि लालिमा का आ जाना, उस जगह का बर्निंग सेंसेशन यानी कि उसमें जलन होना, इसके अलावा स्किन का कलर चेंज हो जाना। जो इफेक्टेड एरिया होता है जहाँ पर Tenia Cruris की कंडीशन डेवलप हुई है, जहाँ पर खुजली चलती है, तो उस कंडीशन में वहाँ की जो स्किन होती है वो पपड़ीदार तथा फटी हुई दिखाई दे सकती है और उसका कलर चेंज होकर लाल, बैंगनी या फिर सफ़ेद रंग का हो सकता है। इसके अलावा त्वचा का फट जाना यानी कि पपड़ीदार त्वचा, फटी हुई त्वचा, इफेक्टेड एरिया पर दानों का उभरना तथा दानों जो उभरते हैं उसमें सीवियर जलन होना और दर्द होना, ऐसी जो कंडीशन होती है वो Tenia Cruris की कंडीशन में देखने को मिल सकती है। इस कंडीशन का हम डायग्नोस्टिक जो वेरियस टाइप के हॉस्पिटल में जो वेरियस टाइप के रेडियोलॉजिकल इन्वेस्टिगेशन होते हैं, ब्लड टेस्ट करवा सकते हैं, फिजिकल एग्जामिनेशन करवा सकते हैं। इसके अलावा इन्फेक्शन की जो कंडीशन होती है उसको पता लगाने के लिए हम सीबीसी और एलर्जिक कंडीशन का जो टेस्ट होता है वो करवाकर व्यक्ति के अंदर जो Tenia Cruris की कंडीशन जो डेवलप हुई है उसका आसानी से पता लगा सकते हैं। आगे हम इसके ट्रीटमेंट के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आगे अपन डिस्कस करते हैं ट्रीटमेंट ऑफ Tenia Cruris. अगर किसी व्यक्ति के जांघों में खुजली हो रही है तो उस कंडीशन में वह डॉक्टर के पास जाता है, तो डॉक्टर द्वारा ऐसी कौन कौन सी anti-fungal cream और मेडिसिन प्रिस्क्राइब की जाती है, उन मेडिसिन और उन क्रीमों को हम एक एक करके डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। सो आगे बढ़ने से पहले मैं आप सब लोगों को बता दूं कि मेरे द्वारा जितनी भी मेडिसिन और इंजेक्शन की जानकारी प्रोवाइड की जाती है वो सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ से है। आप किसी भी इंजेक्शन और टेबलेट का उपयोग खुद की मर्जी से नहीं करें, नहीं तो आगे चलकर आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो सबसे पहले जो हमारी मेडिसिन की कैटेगरी होती है वो anti-fungal cream होती है, जिसका उपयोग मेनली ट्रीट फंगल इन्फेक्शन, अगर किसी व्यक्ति में फंगल इन्फेक्शन के कारण अगर किसी व्यक्ति में ईचिंग यानी कि जौ में जांघों में खुजली हो रही है तो उस कंडीशन में anti-fungal cream को डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है। सो, सबसे पहली जो हमारी anti-fungal cream होती है उसका नाम होता है कैनेस्टेन फाइव क्रीम। आप इमेज में देख सकते हो कैनेस्टेन फाइव इसका मोस्ट पॉपुलर ब्रांड नेम होता है जो कि मेडिकल स्टोर पर और हॉस्पिटल में आपको आसानी से मिल जाएगी। पंद्रह ग्राम की एक क्रीम होती है। बात करें इसके कंटेंट के बारे में तो इसमें मेनली दो ड्रग का कॉम्बिनेशन होता है। फर्स्ट ऑफ ऑल क्लोट्रीमाजोल और दूसरा जो हमारा कंटेंट होता है वो बेक्लोमेथाजोन डिप्रोप्रिएट जो कंटेंट होता है वो प्रेजेंट रहता है। इस क्रीम के उपयोग के बारे में डिस्कस करें तो इसका उपयोग मेनली फंगल इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए किया जाता है। अगर किसी व्यक्ति में Tenia Cruris की कंडीशन फंगल इन्फेक्शन के कारण डेवलप हुई है, अगर किसी व्यक्ति के जांघों में ईचिंग हो रही है, रेडनेस हो रही है, तो उस कंडीशन में डॉक्टर द्वारा जो क्लोट्रीमाजोल नामक जो क्रीम होती है उसको प्रिस्क्राइब किया जाता है। बात करें इस क्रीम के डोज के बारे में तो जो अफेक्टेड एरिया होता है जहाँ पर Tenia Cruris की कंडीशन डेवलप हुई है, खुजली आ रही है, तो उस कंडीशन में वहाँ अफेक्टेड एरिया पर दिन में दो बार यानी कि बीडी में सुबह शाम इस क्रीम को प्रिस्क्राइब किया जाता है। सुबह शाम इसको सोने से पहले लगाकर सोना होता है। नेक्स्ट वीडियो में आगे बढ़ते हैं और अगली जो हमारी anti-fungal cream है जो कि Tenia Cruris की कंडीशन में डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब की जाती है, मोस्ट पॉपुलर क्रीम है, उसका नाम होता है कैटजोल क्रीम। आप इमेज में देख सकते हो कैटजोल एम इसका मोस्ट पॉपुलर ब्रांड नेम होता है। तीस ग्राम की एक क्रीम होती है। कैटजोल एम इसका मोस्ट पॉपुलर ब्रांड नेम होता है जो कि मेडिकल स्टोर पर और हॉस्पिटल में आपको आसानी से मिल जाएगी। बात करें इसके कंटेंट के बारे में तो इसमें मिकोनाजोल नाइट्रेट नामक जो कंटेंट होता है वो प्रेजेंट रहता है। इस क्रीम का उपयोग मेनली फंगल इन्फेक्शन, ईचिंग और रेडनेस, अगर किसी व्यक्ति में Tenia Cruris की कंडीशन फंगल इन्फेक्शन के कारण डेवलप हुई है तो उस कंडीशन में व्यक्ति के अंदर ईचिंग यानी कि खुजली चलना, रेडनेस और बर्निंग सेंसेशन जैसे जो सिम्टम्स होते हैं वो अराइज होते हैं। तो उन सिम्टम्स की सिविरिटी को कम करने के लिए तथा फंगल इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए डॉक्टर द्वारा कैटजोल नामक जो क्रीम होती है वो प्रिस्क्राइब की जाती है। आप इमेज में देख सकते हो कुछ इस प्रकार की एक क्रीम होती है। बात करें इस क्रीम के डोज के बारे में तो अप्लाई ऑन अफेक्टेड एरिया, जो अफेक्टेड एरिया होता है जहां पर Tenia Cruris की कंडीशन डेवलप हुई है उस पर बीडी में यानी कि दिन में दो बार सुबह शाम इस क्रीम को अप्लाई करने की सलाह दी जाती है। नेक्स्ट वीडियो में आगे बढ़ते हैं और अगली जो हमारी anti-fungal cream है, मोस्ट पॉपुलर क्रीम है जो कि मेनली ईचिंग को कम करने के लिए डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब की जाती है, उसका नाम होता है केयर ऑल क्रीम। आप इमेज में देख सकते हो केयर ऑल इसका मोस्ट पॉपुलर ब्रांड नेम होता है जो कि मेडिकल स्टोर पर और हॉस्पिटल में आपको आसानी से मिल जाएगी। बात करें इसके कंटेंट के बारे में यानी कि इसमें कौन सी ड्रग प्रेजेंट रहती है, सो केयर ऑल जो क्रीम होती है उसमें मुख्य रूप से टालनाफ्टेट नामक जो कंटेंट होता है वो प्रेजेंट रहता है। इस क्रीम का उपयोग mainly fungal infection, jaw itching यानी कि जांघों में खुजली होने पर तथा रिंग वार्म, रिंग वार्म भी एक प्रकार का फंगल इन्फेक्शन होता है तो उसको ट्रीट करने के लिए डॉक्टर द्वारा केयर ऑल नामक जो क्रीम होती है वो प्रिस्क्राइब की जाती है। बात करें इस क्रीम के डोज के बारे में तो इसका उपयोग मेनली जो अफेक्टेड एरिया होता है जहाँ पर Tenia Cruris की कंडीशन डेवलप हुई है या फिर जो रिंग वार्म होता है उस पर सीधा इसको बीडी में अप्लाई किया जाता है, यानी कि दिन में दो बार सुबह और शाम इस क्रीम को लगाकर सोना होता है। नेक्स्ट वीडियो में आगे बढ़ते हैं और अगली जो हमारी anti-fungal cream है जो कि Tenia Cruris की कंडीशन में अप्लाई की जाती है उसका नाम होता है टर्बेस्ट क्रीम। आप इमेज में देख सकते हो टर्बेस्ट इसका मोस्ट पॉपुलर ब्रांड नेम होता है जो कि मेडिकल स्टोर पर और हॉस्पिटल में आपको आसानी से मिल जाएगी। बात करें इसके कंटेंट के बारे में तो इसमें मेनली टर्बिनाफाइन हाइड्रोक्लोराइड नामक जो कंटेंट होता है वन परसेंट में वो प्रेजेंट रहता है। इसका उपयोग भी mainly fungal infection, jaw itching यानी कि जांघों में खुजली होने पर, रिंग वार्म की कंडीशन में डॉक्टर द्वारा इस क्रीम को प्रिस्क्राइब किया जाता है। यहाँ भी एक anti-fungal cream होती है जिसका उपयोग मेनली फंगल इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए दिया जाता है। बात करें इसके डोज के बारे में तो जो अफेक्टेड एरिया होता है जहाँ पर Tenia Cruris की कंडीशन डेवलप हुई है, जहाँ पर रिंगवार्म हुआ है, तो उसको बीडी में इस क्रीम को अप्लाई किया जाता है, यानी कि दिन में दो बार सुबह और शाम इस क्रीम को अप्लाई करके सोना होता है। नेक्स्ट वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आगे अपन कुछ ओरल anti-fungal टैबलेट के बारे में डिस्कस करेंगे। आगे जितनी भी हमने anti-fungal cream के बारे में डिस्कस किया है उन सभी क्रीम में से आप किसी भी एक क्रीम का उपयोग कर सकते हैं। इसके अलावा डॉक्टर द्वारा Tenia Cruris की कंडीशन में कुछ ओरल एंटीफंगल जो मेडिसिन होती है, जो टैबलेट होती है, वो भी प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। उन टैबलेटों को हम एक एक करके डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले जो हमारी ओरल एंटीफंगल जो टैबलेट होती है उसका नाम होता है फ्लूको डेढ़ सौ टैबलेट। आप इमेज में देख सकते हो फ्लूको इसका मोस्ट पॉपुलर ब्रांड नेम होता है जो कि मेडिकल स्टोर पर और हॉस्पिटल में आपको आसानी से मिल जाएगी। डेढ़ सौ एम जी की ये टैबलेट होती है। बात करें इसके कंटेंट के बारे में तो इसमें फ्लूकोनाजोल नामक जो कंटेंट होता है वो प्रेजेंट रहता है। इसका भी उपयोग mainly fungal infection, jaw itching यानी कि जांघों में खुजली चलने पर, रिंगवार्म की कंडीशन में डॉक्टर द्वारा फ्लूकोनाजोल नामक जो टैबलेट होती है उसको प्रिस्क्राइब किया जाता है। यह एक एंटीफंगल ओरल मेडिसिन है। बात करें इसके डोज के बारे में तो अडल्ट में इसका डोज जो डेढ़ सौ एम जी की टैबलेट होती है उसको according to doctor order OD में देना होता है, यानी कि दिन में एक बार सुबह या फिर शाम को इस टैबलेट को लेना होता है। और जो बच्चे होते हैं उनको अकॉर्डिंग टू डॉक्टर ऑर्डर इसका डोज दिया जाता है। नेक्स्ट वीडियो में आगे बढ़ते हैं और अगली जो हमारी ओरल एंटीफंगल टैबलेट है उसका नाम होता है कॉन्जिट्रा दो सौ टैबलेट। आप इमेज में देख सकते हो कॉन्जिट्रा दो सौ इसका मोस्ट पॉपुलर ब्रांड नेम होता है जो कि मेडिकल स्टोर पर और हॉस्पिटल में आपको आसानी से मिल जाएगी। यह भी एक एंटीफंगल टैबलेट है। आप फ्लूकोनाजोल या फिर कॉन्जिट्रा दो सौ टैबलेट में से किसी एक टैबलेट का उपयोग कर सकते हो। बात करें इसके कंटेंट के बारे में तो इसमें मेनली इट्रेकोनाजोल नामक जो कंटेंट होता है वो प्रेजेंट रहता है। इसका भी उपयोग mainly fungal infection, jaw itching यानी कि जांघों में खुजली होने पर, रिंग वार्म की कंडीशन में और Tenia Cruris की कंडीशन में जो सिम्टम्स अराइज होते हैं उन सिम्टम्स की सीवियरिटी को कम करने के लिए डॉक्टर द्वारा जो इट्राकोनाजोल नामक जो टैबलेट होती है वो प्रिस्क्राइब की जाती है। बात करें इस टैबलेट के डोज के बारे में तो ये दो सौ एम जी की टैबलेट होती है जो कि एडल्ट में ओडी में देते हैं, यानी कि दिन में एक बार इसको लेने की सलाह दी जाती है। बच्चों में इसको अकॉर्डिंग टू डॉक्टर ऑर्डर इसका डोज दिया जाता है। सो गाइस, उम्मीद करता हूँ मैंने Tenia Cruris के इंट्रोडक्शन से लेकर उसके ट्रीटमेंट के बारे में जितनी भी मेडिसिन के बारे में आपको समझाया है वो आपको समझ में आया होगा। वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पर अगर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। हम मिलते हैं किसी न्यू और एजुकेशन वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।